एक बार और, एक बार और, एक बार और, अरे एक बार और।
सो हेलो एवरीवन, जैसे कि सब जानते हैं अभी अभी एनवीडिया की तरफ से एक ऑफिशियल अनाउंसमेंट आई है कि G T ten ten उन्होंने रिलीज़ करा है, जो कि बहुत कम प्राइस पर रिलीज़ किया जाएगा। अराउंड थ्री थाउजेंड पर वो आपको अवेलेबल होगा। ये रिप्लेस करेगा जी टी सेवन टेन को, जो कि सेवन टेन आपको पास्ट में काफ़ी सस्ता ढाई हज़ार तीन हज़ार का मिल जाता था। First hand two G B variant with D D R three या फिर two G B G D D R five RAM, जो कि आपको बत्तीस सौ तक का मिल जाता था। तो अभी अभी G T ten ten release हुआ है, जो कि मैं कहूँगा जी टी टेन थर्टी का एक डाउनग्रेडेड वर्जन है। इसमें वही सेम पास्कल टेक्नोलॉजी यूज़ हुई है, इसमें भी G P one zero eight का यूज़ हुआ है और to fifty six CUDA course है। जो इसकी बेस क्लॉक स्पीड है वो around twelve hundred twenty eight M S Z है और boost clock fourteen hundred sixty eight M S Z है। एज we all know, जो जी टी टेन टेन होने वाला है वो जी फोर्स टेन सीरीज़ का एक एडिशन होने वाला है। और जैसे कि आप देख सकते हैं चार साल पहले रिलीज़ हुई थी जी टेन सीरीज़, और जी टी सेवन सीरीज़ जो है सेवन टेन वाली, सेवन थर्टी वाली, वो और पुरानी है, वो अराउंड सात आठ साल पुरानी सीरीज़ है। सो डेफिनेटली इसमें जी टी सेवन टेन से तो अपग्रेड करेंगे ही जी टी टेन टेन को जब वो रिलीज़ होगा, उसकी performance around G T seven thirty जितनी हो सकती है आराम से। और जैसे कि हम परफॉर्मेंस देख सकते हैं यहाँ पर यूज़र बेंचमार्क में जी टी सेवन टेन और सेवन थर्टी के बीच जो कंपैरिजन किया गया है, तो अराउंड फोर्टी थ्री परसेंट ही ज़्यादा थोड़ा बूस्ट मिलेगा अगर आप G T ten ten purchase करते हैं rather than G T seven ten, तो आपको अराउंड फोर्टी फिफ्टी परसेंट का जो इंक्रीज़ मिलेगा वो कितना होगा अगर आप गेम खेलें। क्योंकि हमारे जो यूज़र्स हैं उन्हें डायरेक्ट एक एफ पी एस की लैंग्वेज में हम बात करें तो जैसे अगर आप सी एस गो में फोर्टी एफ पी एस लेते थे तो वो फोर्टी के फोर्टी एट हो जाएंगे, इतना ही फ़र्क आएगा इसके थोड़े से। डेफिनेटली जो G T ten ten release होगा जो इक्विवेलेंट होगा जी टी सेवन थर्टी के, तो उसके कहीं ना कहीं लाइटनिंग इफेक्ट्स इसी के सिमिलर होंगे, तो आप यहाँ से कंपेयर कर सकते हैं। और हाँ, डेफिनेटली फिर आपको अगर ओवरक्लॉक करना हो जी टी टेन टेन को तो ओवरक्लॉक के लिए बहुत आसान है, M S I after burner download करें और उसको अराउंड टू हंड्रेड और हंड्रेड पॉइंट्स प्लस कर दें। नीचे कोर क्लॉक और कोर मेमोरी क्लॉक में, तो वहाँ पर जब आप थोड़ा सा ऐड कर देंगे तो डेफिनेटली आपको पाँच से छः एफ पी एस और ज़्यादा देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं जैसे सी एस गो के एफ पी एस इन्होंने कंपेयर करे हुए, thirty three F P S आते थे average G T seven ten में, और जी टी सेवन थर्टी में आते थे around thirty eight F P S. तो आप ओवरक्लॉक कर कर max to max forty five F P S ले सकते हैं। सो या इतना अच्छा एक्सपीरियंस नहीं होने वाला, लेकिन जो बजट यूज़र्स हैं जिन्हें हाई एंड, थोड़ी सी हाई एंड गेमिंग करनी है, ई स्पोर्ट टाइटल्स खेलने हैं, valorant, सी एस गो, उनको पता करना है वो गेम्स कैसी हैं, तो वो हाँ ये ले सकते हैं जी टी टेन टेन जब रिलीज़ होगा। लेकिन मैं प्रेफर करूँगा अगर आपको सिक्सटी एफ पी एस और सेवन ट्वेंटी पी पर भी अगर आपको आपका मॉनिटर का resolution three six six into seven six eight है और आप सेवन ट्वेंटी पी गेमिंग करना चाहते हैं तो आप अराउंड आपको जी टी टेन थर्टी लेना चाहिए एटलीस्ट है। क्योंकि जैसे कि सब जानते हैं G T seven ten India का, मैं कह लूँ पूरे वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा बिकने वाला ग्राफिक कार्ड है, क्योंकि हमारी सब इंडियंस की यही मेंटलिटी होती है कि दो जी बी का ग्राफिक कार्ड है तो बहुत अच्छा होगा। और हम सिर्फ जब भी अमेज़ोन पे जाते हैं तो एक प्राइस देखते हैं और दूसरा दो जी बी वेरिएंट बस। तो नहीं, ऐसा नहीं होगा। जी टी टेन टेन और जी टी सेवन टेन ये जो दोनों वेरिएंट है ये मल्टीमीडिया पर्पसेस के लिए हैं, जस्ट एक मल्टी डिस्प्ले प्रोवाइड करवाते हैं, ये प्रॉपर गेमिंग कार्ड्स नहीं है। तो ये बजट ग्राफिक कार्ड होते हैं जी टी टेन थर्टी। अगर आप एक लो एंड गेमिंग एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप जी टी टेन थर्टी ले लें, या फिर are x five fifty एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। Are x five fifty के भी रेट और जी टी टेन थर्टी का रेट बिल्कुल सिमिलर है। तो even G T ten thirty अगर टेन एटी पी आपको गेमिंग करनी है तो आप at least G T X ten fifty T I लें, जो कि इसी का एक अपग्रेडेड वर्जन है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ten ten, ten thirty, ten fifty T I, तो ऐसे पूरी सीरीज़ चलती है। ये जो टेन सीरीज़ थी एनवीडिया, ये around two thousand sixteen seventeen में रिलीज़ हुई थी और इसके बाद ये सारे ग्राफिक कार्ड आए। सेवन हंड्रेड जो सीरीज़ थी एनवीडिया की वो बहुत पहले से around two thousand thirteen twelve से चलती हुई आ रही थी। उस पर आप जी टी ए फाइव जैसी जो गेम्स थे वो thirty forty F P S पर खेल सकते थे। वहीं अगर हम बेंचमार्क देखें, अब मैं आपको बेंचमार्क्स दिखाता हूँ थोड़े ताकि आपको थोड़ा क्लियर हो। मेरे पास पहले Intel H D four four zero था जो कि अराउंड सिमिलर था जी टी सेवन टेन के, थोड़ी सी जी टी सेवन टेन की परफॉर्मेंस उससे बेटर है। लेकिन अगर आपने अराउंड अभी थोड़ा रिसेंटली पीसी बिल्ड किया और जिसमें इनबिल्ट ए पी यू या फिर inbuilt graphic Intel H D graphics आते हैं तो काफ़ी आपको देखने को मिलेगा। Intel H D six twenty graphics मिलते हैं आजकल देखने को, तो even Intel H D six twenty better है जी टी सेवन टेन से। आप यहाँ पर परफॉर्मेंस देख ही सकते हैं। और अगर मैं आपको बेंचमार्क दिखाऊँ जी टी टेन थर्टी और सेवन थर्टी का, तो आप यहाँ पर ये देख सकते हैं कि two hundred and three percent better performance, around two hundred percent बेटर परफॉर्मेंस है जी टी टेन थर्टी की as compare to G T seven thirty. तो यहाँ पर देख सकते हैं सी एस गो के एफ पी एस भी आप देख सकते हैं कि कितना फ़र्क है, बिल्कुल ज़मीन आसमान का फ़र्क है। आपको सिक्सटी एफ पी एस ज़्यादा, around fifty F P S आपको ज़्यादा ला कर दे सकता है जी टी टेन थर्टी। तो I will prefer आप are x five fifty या जी टी टेन थर्टी में सिलेक्ट करें, और अगर आपको कहीं से भी second hand G T X seven fifty T I मिलता है तो आप वो लें। यहाँ पर अगर हम कंपेयर कर लें जी टी टेन थर्टी और जी टी सेवन टेन को, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल ज़मीन आसमान का यहाँ और अंतर हो गया, बहुत ही अंतरिक्ष का अंतर हो गया। अब तो यहाँ पर three hundred percent better performance देता है सेवन टेन से जी टी टेन थर्टी, और हर गेम में बहुत ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस है।
Remaining.
हटियो
Time to jump.
Bharat में फ्लैश हो गया,
No problem. I'll handle this.
Guys संभालो, ऊपर है, ऊपर सब बैठे ऊपर।
रुक जा मैं कर लूँ।
I'm back. I'm right here.
ऊपर ऊपर वो है, हाँ यहाँ पे वो है, क्या बोलते
Last player standing.
हैं,
Decoy.
Welcome to my world.
Three.
One enemy remaining.
Four. Decoy.
ऊपर है, ऊपर है, ऊपर है, ऊपर है।
जिसका सिक्सटी हर्ट्स या सेवेंटी फाइव हर्ट्स का मॉनिटर है वो अराउंड प्लेटिनम या मैक्स टू मैक्स गोल्ड तक पहुंच सकता है अगर आप कॉम्पिटिटिव खेलते हैं valorant में बहुत अच्छे से। तो ज़्यादातर जो लो एंड गेमर्स हैं तो मैं उनको यही सलाह दूंगा, आप ज़्यादा टाइम कॉम्पिटिटिव की प्रैक्टिस low end pc पर मत करें, आपका टाइम ज़ाया ही होगा, आपके रिफ्लेक्सेस जो हैं वो वेस्ट ही होंगे, क्योंकि आपका मॉनिटर इतना आपको परफॉर्मेंस दे ही नहीं पा रहा। जिसका वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का मॉनिटर है या सेवेंटी फाइव हर्ट्ज़ का मॉनिटर है, वो अगर जी टी टेन थर्टी लगवा लेते हैं तो लो सबसे लो ग्राफिक्स पर वो आराम से वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ पर गेमिंग कर सकते हैं। और जो अभी नया रिलीज़ हो रहा है जी टी टेन टेन, उसकी परफॉर्मेंस लगभग जी टी सेवन थर्टी जैसी है, तो आप सेवन थर्टी की परफॉर्मेंस में डिफरेंस देख सकते हैं टेन थर्टी और सेवन थर्टी की परफॉर्मेंस में। तो अगर आप valorant या सी एस गो खेलना चाहते हैं और आप अपनी रैंक पुश कर रहे हैं सिक्सटी हर्ट्ज़ या सेवेंटी फाइव हर्ट्ज़ के मॉनिटर पर, तो सेवन थर्टी के साथ नहीं होगा वो, आपको कम से कम टेन थर्टी चाहिए होगा। और अगर आपके पास वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का मॉनिटर है और आप चाहते हैं कि आपके कम से कम सौ एक सौ बीस एफ पी एस आ जाए, तो टेन थर्टी लगवा लें। और बजट में बहुत टाइट चल रहे हैं आप, तो टेन थर्टी लगवा लें, आपका काम आराम से बन जाएगा। लेकिन वो काम टेन टेन में नहीं होगा। टेन टेन में आप जी टी ए जैसी गेम लो सेटिंग्स पर जी टी टेन टेन के साथ आप लो एंड गेमिंग बड़े आराम से कर सकते हैं। जी टी ए फाइव जैसी गेम्स खेल सकते हैं, थोड़ा पुराने टाइटल्स खेल सकते हैं। कॉम्पिटिटिव जिसमें रिएक्शन टाइम चाहिए होता है, लो लेटेंसी चाहिए होती है, आप वो वाले गेम्स नहीं खेल सकते हैं, आप उस उन गेम में ज़्यादा प्रॉस्पर नहीं कर सकते। आप story modes G T ten ten पर चला पाएंगे thirty forty max to max fifty F P S पर। आप G T G T ten thirty पर मैं ये नहीं कहूँगा आप बहुत हाई एंड गेमिंग कर सकते हैं, लेकिन जो ई स्पोर्ट टाइटल हैं वो आप sixty F P S ten eighty P resolution पर बहुत आराम से खेल सकते हैं। और उनमें कौन सी गेम्स आती हैं? Rogue Company, Valorant, C S G O, Apex around forty fifty F P S पर खेल सकते हैं आप। और G T A five, definitely G T A five भी आप खेल सकते हैं। और अगर आपको स्ट्रीम करनी है तो आप स्ट्रीम भी कर सकते हैं valorant sixty F P S पर, मैं खुद करता हूँ जी टी टेन थर्टी पर। लेकिन अगर आप जी टी टेन टेन लेते हैं तो आप स्ट्रीम तो भूल जाएं, आप गेमिंग कर सकते हैं सेवन ट्वेंटी पी पर around fifty to sixty F P S पर। और हाँ, एक बात और, आ, आपका सी पी यू भी बहुत मैटर करता है, आप इसके साथ कौन सा सी पी यू यूज़ कर रहे हैं। अगर आपका बहुत ही पुराना सी पी यू है, पेंटियम है, और पुराना पेंटियम जो दो हज़ार तेरह चौदह में आया करता था, तो वो इसके साथ even G T ten thirty के साथ भी वो अच्छा नहीं चलेगा। जी टी टेन टेन के साथ तो उसका बेड़ा ही गर्क हो जाएगा। और अगर आपका सी पी यू अच्छा है, जैसे अच्छा इन the sense मैं रेफरेंस ले रहा हूँ अभी, जो बजट गेमर्स हैं उनकी रेफरेंस ले रहा हूँ मैं, अगर आपका सी पी यू अच्छा है, i five second gen, i five third gen, तो अगर आप उसको थोड़ा सा अपग्रेड कर कर एक छोटी मोटी गेमिंग करना चाहते हैं तो आप ये वाला कंसीडर कर सकते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा आपका बजट नहीं है, आप तीन हज़ार में कुछ भी सस्ता ख़रीदना चाहते हैं तो आप ये ख़रीद सकते हैं G T ten ten. Ten ten no doubt seven ten से अच्छा होगा। सो, इस टाइप की मैं वीडियोस अपने चैनल पर और लाता रहूँगा, जिसमें बेंचमार्क्स, नए नए reviews, gaming, live streaming, fun videos, Omegle, बहुत अलग अलग स्टफ लाऊंगा मैं अपने चैनल पर। सो सब्सक्राइब करना मत भूलें, और जल्दी मैं मिलता हूँ आपसे नई वीडियो में। सो तब तक के लिए bye bye, and do like and do subscribe to my channel.